हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग जो है वो संघ लोक सेवा आयोग के बारे में जानेंगे। इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने निर्वाचन आयोग के बारे में विस्तार से समझा था हर एक चीज़ कि ये कैसा निकाय है, ठीक है। इस समय हम लोग जो है संवैधानिक निकाय पढ़ रहे हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने निर्वाचन आयोग किया था और इस वाले वीडियो में UPSC यानी सिर्फ संघ लोक सेवा आयोग के बारे में जानेंगे, जो एक संवैधानिक निकाय है। तो इसमें कितने सदस्य होते हैं, इसके कार्य, इसका कार्य क्या है संघ लोक सेवा आयोग का, इसकी पदावधि क्या है, कितने समय तक इसके सदस्य और अध्यक्ष जो है वो उनका कार्यकाल रहता है, ठीक है, ये सब चीज़ों को समझेंगे। और इस संस्था को कै संवैधानिक संरक्षण कैसे कै, किस प्रकार से प्राप्त होता है, कि इसके जो सदस्य और अध्यक्ष हैं उन्हें कब तक जो है किस प्रकार से हटाया जा सकता है, ठीक है, संविधान में इसका वर्णन कहाँ पर किया गया है, किन अनुच्छेदों में। तो ये सब चीज़ें जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं UPSC एग्ज़ाम के लिए या फिर स्टेट पीएससी एग्ज़ाम के लिए भी। तो इनको हम लोग अच्छी तरीके से देखेंगे। तो पहले इसको अच्छी तरीके से समझ लेते हैं, उसके बाद मैं इसकी pdf भी आपको दे दूंगा, ठीक है, ओके। तो संघ लोक सेवा आयोग यानी सिर्फ UPSC की बात करेंगे इस चैप्टर में हम लोग, इस लेसन में। तो देखो, जो संघ लोक सेवा आयोग है यानी UPSC है, ये एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय है या संस्था है। तो सबसे पहला वाला जो वीडियो पॉलिटी का था उसमें हम लोगों ने ये समझा था कि संवैधानिक निकाय क्या होते हैं और सांविधिक निकाय क्या होते हैं, ठीक है, यानी संवैधानिक और गैर संवैधानिक निकाय जो हैं उनको हमने उनका डिफरेंस समझा था। तो ये एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय, संवैधानिक का तात्पर्य ये हुआ कि इसका संविधान में वर्णन किया गया है। तो संविधान में वर्णन किया गया तो कहाँ पर किया गया इसका वर्णन, इस अनुच्छेद को आप थोड़ा मन में ध्यान में रखें। अगर मेंस का एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछा जाए तो वहाँ पर आप लिख सकें, इसलिए इनको आप दो तीन बार लिखेंगे तो याद हो जाएगा। संविधान के भाग चौदह में, तो भाग भी पूछा जा सकता है। देखिए, जब भी आप तैयारी करें तो क्वेश्चन को अपने आप से आप जनरेट करें, तुरंत आप क्वेश्चन बनाते रहें कि भाई ठीक है कि संविधान के संविधान में कहाँ पर इसका वर्णन किया गया, तो उसका उत्तर है कि संविधान के भाग चौदह में अनुच्छेद 315 से 323 तक इसका वर्णन किया गया। किसका? संघ लोक सेवा आयोग का। देखिए, राज्य लोक सेवा आयोग है उसकी चर्चा हम लोग अगले चैप्टर में बाद में करेंगे, अभी सिर्फ संघ लोक सेवा आयोग, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक संघ लोक सेवा आयोग की जो कार्य हैं, उनकी शक्तियां हैं, उनकी संरचना है, मतलब इन सब का वर्णन किया गया है, ठीक है। तो अब समझते हैं कि इसकी संरचना क्या है, इसमें कितने सदस्य होते हैं, इनको कौन नियुक्त करता है। तो आयोग की संरचना यानी संघ लोक सेवा आयोग की संरचना क्या है। देखो, इसमें संविधान में पहले से कुछ निर्धारित निर्धारित नहीं किया गया था कि संघ लोक सेवा आयोग में कितने सदस्य होंगे या अध्यक्ष और सदस्यों की संख्या कितनी होगी। तो अध्यक्ष तो एक ही होता है, लेकिन अन्य सदस्य कितने होंगे इसकी व्यवस्था ये पहले से इसका निर्धारण संविधान में नहीं किया गया था। राष्ट्रपति महोदय को इसका अधिकार दिया गया था कि राष्ट्रपति जो है वो निर्धारित करे कि कितनी सदस्य की संख्या रखनी है। लेकिन वर्तमान में जो व्यवस्था है उसमें एक अध्यक्ष और दस सदस्य होते हैं, ठीक है। इसलिए आप यहाँ पे नोट्स में आपको यहाँ पे लिखा है, संख्या निर्धारित करने का का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति को दिया गया है, ठीक है। तो इनको बहुत अच्छी तरीके से समझते चलेंगे। अगर मेंस में पूछा जाए तो वहाँ भी आप ये चीज़ों को लिख सकें और प्रीलिम्स के लिए भी पूछा जा सकता है कि कितने सदस्य होते हैं या उनको नियुक्त कौन करता है या उनकी संख्या का निर्धारण कौन करता है। ओके, आयोग के आधे सदस्यों को भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन कम से कम दस वर्ष काम करने का अनुभव हो। तो संघ लोक सेवा आयोग के जो सदस्य होते हैं उनको कम से कम उनमें उन जितनी संख्या होती है, जैसे यहाँ पे दस सदस्य होते हैं तो कम से कम आधे सदस्य यानी पांच सदस्य जो हैं वो भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन कम से कम दस वर्ष उनको काम करने का अनुभव मिला हो तभी उनको नियुक्त किया जा सकता है, कम से कम आधे सदस्यों को, ठीक है। अध्यक्ष एवं सदस्यों की सेवा शर्तें निर्धारित करने का अधिकार राष्ट्रपति को दिया गया है संविधान के अनुसार। तो इनके जो सेवा शर्तें जो हैं वो राष्ट्रपति ही निर्धारित करते हैं। अब बात करते हैं पदावधि की, कि इनका कार्यकाल कितने समय के लिए होता है। तो अध्यक्ष और उसके सदस्य, संघ लोक सेवा आयोग का जो अध्यक्ष है और उसके सदस्य जो हैं, इन सभी का कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो तक होता है। तो इस चीज़ को यहाँ पर बहुत देखिए स्पष्ट बहुत आसान से लिखा हुआ है, लेकिन जब क्वेश्चन पूछा जाता है ना, आपको चार बिंदु दे दिए जाते हैं कि कौन कौन से सत्य हैं, तो एक जगह लिखा होगा कि इनका संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और उनके सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। वो चुपचाप वहाँ से दे देंगे और अगर आपने ध्यान से नहीं पढ़ा होगा तो वो क्वेश्चन गलत हो सकता है, या अगर कथन असत्य पूछा गया होगा तो आप उसको सही कर सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो बहुत ध्यान से पढ़ना है कि छः वर्ष का कार्यकाल इनका होता है या पैंसठ वर्ष की आयु। अगर अगर पैंसठ वर्ष की आयु पहले हो जाती है तो वो रिटायर हो जाते हैं, या फिर अगर आयु कम है तो छः वर्ष तक तो रहते ही हैं, ठीक है। ये अध्यक्ष या सदस्य जब चाहें तब राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंप सकते हैं। तो ये त्यागपत्र किसको देते हैं? राष्ट्रपति को, अगर इन्हें देना होता है तो। अच्छा, इन्हें हटाया भी जा सकता है, तो हटाने की प्रक्रिया क्या है? संविधान में एक प्रक्रिया का वर्णन किया गया इनको हटाने के लिए। कार्यकाल से पहले भी संविधान में वर्णित प्रक्रिया के माध्यम से राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों को निम्न परिस्थितियों में हटा सकता है।
ऐसे नहीं हटा सकता राष्ट्रपति। हालांकि राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया कि उनको हटा सकते हैं, लेकिन एक प्रक्रिया के माध्यम से। तो वो प्रक्रिया क्या है वो यहाँ समझ लेते हैं। यदि उसे दिवालिया घोषित किया गया हो, उसे अर्थात अध्यक्ष को या फिर सदस्यों को, सदस्यों में से किसी सदस्य को जिसके खिलाफ भी कार्रवाई की गई हो, तो यदि उसे दिवालिया घोषित किया गया हो या फिर पदावधि के दौरान किसी अन्य वैतनिक नियोजन में लगा हो, कौन, वो सदस्य या अध्यक्ष अलग से अपना जैसे कि भ्रष्टाचार में लगा हो या फिर अन्य वैतनिक नियोजन मतलब कहीं और से भी वेतन प्राप्त कर रहा हो। ओके, इसके अलावा है मानसिक एवं शारीरिक असक्षमता। तो अगर वह कार्य करने में सक्षम नहीं है कोई सदस्य या फिर अध्यक्ष, तो भी उसको राष्ट्रपति हटा सकते हैं उसके पद से। इसके अलावा एक प्रक्रिया और है, इसके अलावा राष्ट्रपति आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को दुर्व्यवहार एवं कदाचार के आधार पर भी हटा सकता है, परंतु ऐसे मामलों को जांच के लिए उच्चतम न्यायालय भेजना होता है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि राष्ट्रपति जो है वो आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों को दुर्व्यवहार एवं कदाचार के आधार पर हटा सकता है, लेकिन अगर दुर्व्यवहार एवं कदाचार के माध्यम से हटाना है तो सबसे पहले इस मामले को उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में भेजना होता है, और अगर उच्चतम न्यायालय जांच के बाद हटाने का परामर्श देता है तो राष्ट्रपति आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को हटा सकता है। तो इसका मतलब हुआ कि वहाँ पर भी ये डायरेक्ट सीधे तौर पर राष्ट्रपति नहीं हटा सकते, पहले इस मामले को सुप्रीम कोर्ट भेजना होगा। अगर सुप्रीम कोर्ट इस मामले का परामर्श सलाह देती है कि हाँ इन पर इनका इनको दोषी पाया गया है कदाचार का या दुर्व्यवहार का, तो अब आप इनको हटाइए, तो राष्ट्रपति के लिए यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है कि इस तरह की उच्चतम न्यायालय द्वारा दी गई सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी होती है। देखो, राष्ट्रपति महोदय जो हैं उनको विभिन्न विषयों पर सलाह लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट से वो सलाह प्राप्त कर कर सकते हैं कभी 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 भी, और वो सलाह उनके लिए बाध्यकारी नहीं होती है कि राष्ट्रपति उस सलाह को माने या ना माने। लेकिन यहाँ पर जो है इस इस प्रकार की जो सलाह है, यानी अगर दुर्व्यवहार या कदाचार का दोषी पाया जाता है, यहाँ पर जो जिस पॉइंट की हम लोग बात कर रहे हैं, किसी अध्यक्ष या फिर आ, मतलब अध्यक्ष संघ लोक सेवा आयोग के या फिर उनके सदस्यों को, और अगर सुप्रीम कोर्ट राष्ट्रपति महोदय को परामर्श देता है यानी सलाह देता है कि इनको दोषी पाया गया है और इनको आप हटा अब हटाइए, तो राष्ट्रपति महोदय के लिए ये बाध्यकारी होती है, मतलब उनको फिर हटाना ही पड़ता है। ठीक है, इसके बाद है आयोग के कार्य। संघ लोक सेवा आयोग के कार्य क्या हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छी तरीके से समझ लीजिए। यहाँ पर अखिल भारतीय, इनके जो कार्य हैं उनमें है कि अखिल भारतीय सेवाओं, केंद्रीय सेवाओं व केंद्र प्रशासित क्षेत्रों की लोक सेवाओं में नियुक्ति के लिए परीक्षाओं का आयोजन करना, एक तो ये कार्य हो गया संघ लोक सेवा आयोग का। दूसरा, नियुक्ति पद्धति में, नियुक्ति पद्धति से संबंधित मामलों में तथा प्रत्यक्ष एवं पदोन्नति के माध्यम से होने वाली नियुक्तियों में सरकार को सलाह देना, तो एक सलाहकारी संस्था के रूप में है भी है ये। किसी सरकारी सेवक के विरुद्ध चल रही विधिक कार्रवाइयों के संबंध में सलाह देना, ठीक है, सरकार को, तो एक पॉइंट ये हो गया। उसके बाद है कि राष्ट्रपति द्वारा मांगे जाने पर अन्य किसी मामलों में सलाह देना, तो राष्ट्रपति को भी जब वो किसी मामले पर अगर सलाह मांगते हैं तो UPSC से, तो UPSC उनको सलाह देती है। इसके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक पॉइंट है कि राष्ट्रपति को प्रतिवर्ष किए गए कार्य का प्रतिवेदन देना। तो UPSC अपना वार्षिक प्रतिवेदन जो है, एक वर्ष में क्या-क्या किया उसने, वो किसे सौंपती है, वो राष्ट्रपति महोदय को सौंपती है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी गया है स्टेट पीएससी के एग्जाम्स में भी और UPSC में भी। इसके बाद है राज्यपाल के अनुरोध पर राष्ट्रपति की स्वीकृति के उपरांत राज्यों को सलाह प्रदान करना। अर्थात अगर किसी राज्य को कोई सलाह लेनी है UPSC से, तो क्या होते हैं कि राज्यपाल महोदय अनुरोध करते हैं और उसको अगर राष्ट्रपति स्वीकृति प्रदान कर देते हैं UPSC को कि ठीक है अब आप जो है सलाह दे सकते हैं राज्यों को, तो वो राज्यों को भी सलाह प्रदान कर सकती है UPSC. ठीक है, UPSC को संवैधानिक संरक्षण प्राप्त है, यानी स्वतंत्रता भी दी गई है। तो किस प्रकार का संवैधानिक संरक्षण प्राप्त है इसके बारे में आप समझ लीजिए। एक तो पदावधि की सुरक्षा, अर्थात इनको इनके कार्यकाल से पहले कोई सरकार नहीं हटा सकती। अगर हटाना है तो उसकी एक संवैधानिक प्रक्रिया है जिसका हमने ऊपर अभी वर्णन किया है। ऊपर हमने देखा है कि अगर इनको कदाचार का दोषी पाया जाता है या असक्षमता का दोषी पाया जाता है तो उस प्रकार से इनको हटाया जा सकता है और उनको सिर्फ राष्ट्रपति ही हटा सकते हैं। ठीक है, जैसे कि ऊपर हम हम लोगों ने देखा, तो इस प्रकार का उनको संवैधानिक संरक्षण प्राप्त है। इसके बाद है दूसरा कि नियुक्ति के बाद सेवा एवं शर्तों में अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। अर्थात इनकी सेवा एवं शर्तें निर्धारित करने का अधिकार तो राष्ट्रपति महोदय को है, जैसा कि हमने ऊपर अभी देखा, लेकिन इसमें कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। लाभकारी परिवर्तन किया जा सकता है लेकिन अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया होगा पॉइंट। इसके बाद है कि वेतन एवं भत्ते, तो वेतन एवं भत्ते कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो भारत की संचित निधि पर इनका इनके वेतन एवं भत्ते जो हैं वो भारित होते हैं, भारत की संचित निधि से इनको प्राप्त होते हैं। और इस विषय में संसद में मतदान नहीं होता। अन्य विषयों में जो है जो है मतदान होता है जब भारत की संचित निधि से, अन्य कई विषयों में, कुछ विषयों में नहीं भी होता है, तो उनकी चर्चा हम करेंगे बाद में। लेकिन UPSC को जो वेतन भत्ते प्राप्त होते हैं ये भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं और इस पर संसद में मतदान नहीं किया जाता।
ठीक है, अब कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं कि कार्यकाल के बाद क्या संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष जो है वो किसी अन्य पद पर नियुक्त किया जा सकता है कि नहीं, या उसका सदस्य किया जा सकता है कि नहीं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको अच्छे तरीके से समझ लें। कार्यकाल के बाद संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन नियोजन अर्थात नौकरी का पात्र नहीं होगा। देखिए यहाँ पर अध्यक्ष की बात की गई है। UPSC का अध्यक्ष जो होगा जब उसका कार्यकाल पूरा हो जाएगा तो रिटायर होने के बाद ना तो वो भारत सरकार और ना ही किसी राज्य सरकार के अधीन कोई नौकरी कर, कर सकता है। ठीक है, उसका पात्र नहीं होगा वो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये प्रीलिम्स में एज it is जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है यही आपको वहाँ पर मिलेगा कभी आप एग्जाम में, तो बहुत ध्यान से इसको समझ लीजिए। उसके बाद है, ये सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्यकाल के बाद संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य, ऊपर हमने अभी अध्यक्ष के बारे में समझा, अब यहाँ पर सदस्य के बारे में। कार्यकाल के बाद संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य, संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या किसी राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त होने का पात्र होगा, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन नियोजन का पात्र नहीं होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि UPSC का कोई सदस्य जो है वो UPSC का अध्यक्ष बनाया जा सकता है, अर्थात अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद UPSC का कोई सदस्य जो है उसको UPSC का अध्यक्ष बनाया जा सकता है या किसी स्टेट पीएससी यानी राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। ठीक है, ये दो बातें बहुत ध्यान से समझ लीजिए। लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन नियोजन का पात्र नहीं होगा, मतलब नौकरी नहीं कर सकता किसी राज्य, भारत सरकार या किसी राज्य सरकार की। तो कर क्या सकता है कि या तो वो संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बनाया जा सकता है या फिर किसी राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। बस ये दो पदों पर इनको नियुक्त किया जा सकता है। किसको? सदस्यों के लिए सिर्फ। ठीक है, अब इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर जिसको समझना बहुत ज़रूरी है कि संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष या सदस्य, इन दोनों को ही कार्यकाल के बाद पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता, अर्थात दूसरे कार्यकाल के लिए योग्य नहीं होते। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई UPSC का अध्यक्ष है तो उसको दोबारा अध्यक्ष नहीं बनाया जा सकता, दोबारा किसी पद पर नियुक्त नहीं किया जा सकता, जैसा कि हमने ऊपर अभी देखा। और सदस्यों के बारे में भी, सदस्यों के बारे में हमने ऊपर अभी देखा कि उनको अध्यक्ष बनाया जा सकता है, स्टेट पीएससी का अध्यक्ष बनाया जा सकता है या फिर UPSC का अध्यक्ष बनाया जा सकता है, लेकिन दोबारा सदस्य नहीं बनाया जा सकता। अगर एक बार सदस्य बन गया है तो दूसरे काल का कार्यकाल के लिए उनको सदस्य नहीं बनाया जा सकता है, अध्यक्ष बनाया जा सकता है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था। तो दोस्तों एग्जाम के लिए जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सब हमने इसमें सम्मिलित किए हैं। और इसकी pdf जो है, अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से हम मैं इसकी pdf वहाँ पे अपलोड कर दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये हमारा वीडियो कैसा रहा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप ज़रूर लाइक करें, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। और अगला वीडियो हम कोशिश करेंगे कि बहुत जल्द आपको प्राप्त हो। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।